नमस्कार दोस्तों, आज डिस्कस करेंगे एक एन आइडिया या एक तरीका, अ मेथड जिससे आप घर खरीद सकते हैं, स्पेशली द यूथ. तो ये प्रैक्टिकल आइडिया है, आप बताना कितना प्रैक्टिकल लगा, आप कर सकते हैं नहीं कर सकते, क्योंकि आज के टाइम में realestate खरीदना जेन जी के लिए तो बहुत मुश्किल है ही है। जो मिलीनियल्स भी थोड़े लेट वाले पैदा हुए हैं, 92, 93, 1992, 93 वाले, थोड़ा डिफिकल्ट होता जा रहा है शहरों में। तो आज मैं एक एग्जांपल लेके बताऊंगा एक प्रॉपर्टी का, लेट से वन सी आर की ले लेते हैं। हालांकि कई शहरों में इससे भी बहुत प्राइसेस बढ़ गए, बट वन सी आर एक काफ़ी डिसेंट बजट हो जाता है। अब भी बहुत जगह बहुत चीज़ें आ सकती हैं। तो वन सी आर का ही एग्जाम्पल लेके मैं कोशिश करके आपको बताऊंगा कि आप लोग उस प्रॉपर्टी को कैसे खरीदें। जो मेरे को जो टारगेट ऑडियंस जो मैं यहाँ देख रहा हूँ वो है जो सत्ताईस अट्ठाईस से पैंतीस साल की उम्र वाले हैं, उससे बड़े वाले भी हो सकते हैं, बट मोटा मोटी ये लोग जिनकी नौकरियाँ लग गई हैं, जिनकी शादियाँ भी हो गई हैं, शादी होके हो सकता है किसी पैसे कमाने वाली लड़की से भी हुई हो। तो बेस्ट सोल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ, एज ए टेम्पलेट बता रहा हूँ। आपको क्या करना है जी, कोई भी अच्छा अंडर कंस्ट्रक्शन, अच्छे बिल्डर का अच्छी लोकेशन में माइवन कंस्ट्रक्शन आपको बुक करना है। उसका पैसा जाएगा तीन से चार साल में। तीन से चार साल में जिसका पैसा जाएगा उसमें अब आपको अपने माता पिता का यूज़ करना है, यूज़ करना थोड़ा वो उनके धन का यूज़ करना है। माता पिता के पास जाना है, बोलना है हम ये प्रॉपर्टी ले रहे हैं, हमें पैसे चाहिए। जैसे आप बोलोगे पैसे चाहिए तो ऑफकोर्स वो कोई नहीं देने वाला इतना जल्दी। तो उसका सोल्यूशन प्रैक्टिकल मैं बताने वाला हूँ अभी आज, तो ये वीडियो उसके लिए सुन। माता पिता कहेंगे हम क्यों देंगे, देंगे तो दो चार पाँच दस लाख ले देंगे। अगर बीस लाख रुपए की एफडी कर रखी है आपकी मम्मी ने या आपके पिताजी ने, तो आप उनकी वो एफडी से बोलो कि आपको छः परसेंट किराया मिल रहा है, मैं छः परसेंट ब्याज दूंगा आपको एंड बीस परसेंट का हिस्सा भी दूंगा। तो अब माता पिता के पास कोई रीज़न नहीं है ना कहने का, क्योंकि उनकी सिक्योरिटी भी हो रही है, प्रॉपर्टी में बीस परसेंट का हिस्सा दे रहे हैं। मैं टेम्पलेट के फॉर्म में बता रहा हूँ, ये पच्चीस तीस चालीस लाख का भी हो सकता है, ये पंद्रह पंद्रह लाख का हो सकता है, पंद्रह लाख का हो सकता है। आप अपनी पत्नी का भी नाम डालें उसमें, आप माता जी का भी नाम डालें, आप अपना नाम भी डालें, आपको लोन मिल जाएगा। अब लोन भी आपने ले लिया, ट्वेंटी परसेंट का डाउन पेमेंट का भी जुगाड़ आपका हो गया। कई जगह पैसे धीरे धीरे आपको देने होते हैं। इनकम टैक्स का बेनिफिट जो आपको मिलेगा, आपकी पत्नी को मिलेगा, वो क्लोज टू, अगर आप थर्टी परसेंट स्लैब के अंदर हैं, क्लोज टू ग्यारह से बारह हज़ार रुपये कंबाइंड मिल जाएगा आपको पर मंथ का। बीस लाख का जो आपने छः परसेंट देना है ब्याज, जब तक वो पोजीशन नहीं होता, क्योंकि पोजीशन होने के बाद किराया भी आएगा या खुद आप उसमें रहेंगे तो किराया बचेगा, तो केवल आपको छः हज़ार रुपये ही देने पड़ेंगे। क्यों दोबारा कैलकुलेट कर लेते हैं। बीस लाख का छः परसेंट एक लाख बीस हज़ार हुआ। एक लाख बीस हज़ार को जब आप डिवाइड करेंगे तो दस हज़ार रुपये मम्मी को आपको मंथली देना है कि जो आपने मेरे को बीस दिए थे। As per the rule and law ये पैसा का भी आप इनकम टैक्स रिबेट ले सकते हो अगर आप उनको डायरेक्ट ही चेक के माध्यम से अकाउंट में दे रहे हो। अदरवाइज विद इन द घर आप आराम से सेटल कर सकते हो कि भाई आप, मैं ना बिजली का बिल पे कर दूंगा और ये मेड के पैसे भी मैं ही दे दूंगा, या एक खर्चा और लगा लो दूध का। मतलब अभी इंडिया में महंगाई इतनी हो चुकी है कि ये जो मैंने तीन खर्चे बताए यही दस हज़ार रुपये हो जाते हैं मोटा मोटी, ठीक है। ये तीन खर्चों में दस हज़ार हो जाएंगे। तो ऐसा अरेंजमेंट कर लो, या इनकम टैक्स वाला करना है तो अपना इसको ऑफिशियल कर लो, डिपेंडिंग ऑन कि मम्मी तो टैक्स वाले स्लैब में नहीं आती, कि मम्मी तो बीस लाख नहीं कमा रही साल के, कि उनको जब आपने एक लाख बीस दिए तो वो टैक्स लग जाएगा। अगर वो नहीं कमा रही तो वैसे ही दे दो, ऑफिशियली अपना जैसे काट के दे दो, उसमें दिक्कत नहीं है। तो इसमें क्या है, उनको माता पिता को भी दिखाना है वीडियो आप सब लोगों को, माता पिता को मैं बता रहा हूँ कि जो आप बीस लाख रुपए डाल के बैठे हैं ना जो मिट्टी हो जाएगा। जब आपने, आपको तो छः परसेंट ही मिल रहा है ना, आप मूल तो खा नहीं रहे वैसे भी, और आपका बीस लाख रुपया इक्कीस लाख नहीं हो रहा अगर आप महीने के दस हज़ार ले रहे हो। और अगर आपको बीस का इक्कीस करना है, माता पिताओं का एड्रेस कर रहा हूँ, बीस का इक्कीस करना है आपको, तो फिर आपको महीने का कुछ नहीं मिल रहा। यहाँ आपका बेटा या आपकी बेटी या बेटा बहू या दामाद आपको पैसे दे रहे हैं, आपको महीने के पैसे दे रहे हैं। वो पैसे आप म्यूचुअल फंड में डालें या रिकरिंग में डालें, वो आपकी मर्जी है, उसको भी जोड़ें या खर्च कर लें, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। पर आपका बीस लाख जो उस घर में डला हुआ है, वो बीस लाख का जो आपका हिस्सा है वो बढ़ रहा है। अगर ये प्योर इन्वेस्टमेंट है तो बल्ले बल्ले वैसे ही है भाई, क्योंकि आप इनहेरिटेंस में बीस तीस साल बाद कुछ तो लायक चीज़ छोड़ के जाओगे। क्योंकि बहुत बुजुर्ग अपने सिक्सटी, सिक्सटी टू, सिक्सटी फाइव में ये सोचते हैं कि हम तो निपटने वाले हैं दो चार पाँच छः साल में। नहीं जी, आप तीस पैंतीस साल भी जी सकते हो। जल्दी निपटना in today's age is not a risk, risk is living a long life. ये मैं बताना चाह रहा हूँ। मैं एक ही वीडियो के माध्यम से आपको फाइनेंशियल ज्ञान भी दे रहा हूँ, realestate का ज्ञान भी दे रहा हूँ। आप लोगों को ये ज्ञान बहुत अच्छे से स्प्रेड करना है, ये यंगस्टर्स के लिए वीडियो है। इस चीज़ को आपको बहुत अच्छे से समझना है, बिकॉज कोई फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर इसको नहीं समझा रहा। वो यहाँ एक म्यूचुअल फंड की एसआईपी खोली हुई है, भाई एसेट तो बन ही नहीं रहा। माता पिता ने कौन से तुम्हारे म्यूचुअल फंड में डाल रखे हैं, बीस पच्चीस लाख रुपए मिट्टी कर रहे हैं वो। आने वाले टाइम में ये जो अभी कुछ बैंक शायद सात परसेंट दे रहे हैं, मैंने छः परसेंट पे कैलकुलेशन कर दिया, बट आने वाले टाइम में लोअर इंटरेस्ट रेट रजीम में साढ़े पाँच, पाँच, साढ़े चार, चार परसेंट पे हम चले जाएंगे। और आपको फ़ायदा क्या हो रहा है बेटा जी, बहू जी, बेटी जी, जो मैंने बताया बीस लाख उनसे लेके, नहीं नहीं हम उनसे भाई साढ़े आठ परसेंट आपको बैंक से मिलता है, माता पिता को छः दे रहे हो, ढाई परसेंट तो आपका बच रहा है, साढ़े छः दे दो माता पिता को तो भी दो परसेंट तो बच रहा है। और उनको आपने हिस्सा दे दिया तो कौन सा धोखा दे दोगे? मम्मी जी का नाम रजिस्ट्री में लिखा हुआ है, भाई बीस लाख दिए और आप ब्याज दे रहे हो उनको।
अगर अपने ही खून के रिश्तों पे इतना भी ट्रस्ट नहीं करेंगे तो वैसे भी क्या फ़ायदा है। और वो कहते हैं कि हम छोड़ के चले जाएंगे, तो छोड़ के तो यहाँ भी जा सकते हो जिसको जाना है। पर सबसे बड़ी चीज़ इसमें, सबसे बड़ा खेला कहते हैं जो पॉजिटिव वे में, वो क्या है वो ध्यान से समझें। माता पिता को एड्रेस कर रहा हूँ जी। रेंटल यील्ड आपकी स्टार्ट होगी चार परसेंट पे। मैं ऐसी प्रॉपर्टीज़ जानता हूँ कुछ जहाँ छः सात परसेंट रेंटल यील्ड से भी स्टार्ट होता है मामला, बट मैं चार पे ही ले लेता हूँ। आपने छः दिए, छः मिल रहे हैं आपको, चार से जिस दिन रेंट आना आपका शुरू हो गया तो छः जो माता जी पिताजी को दे रहे थे उसका इनकम टैक्स रिबेट बना का एडवांटेज लेके चार पे आ जाता है मामला। चार आप उनको दे दो तो कैश फ्लो हो जाएगी, फ्री प्रॉपर्टी हो जाएगी। पर आठ नौ साल में वो रेंटल यील्ड चार से आठ होगी, फिर अगले आठ नौ साल में वो और डबल हो जाएगी, क्योंकि जिस प्राइस पे आपने लिया था उस प्राइस पे कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो कहीं भी आपकी इंटरेस्ट रेट्स में ऐसे नहीं होने वाला कि आज इंटरेस्ट रेट भाइयों बहनों बीस लाख रुपए पे आपको छः परसेंट मिल रहा था तो आठ साल नौ साल बाद वो बारह परसेंट मिलने लग जाएगा। नहीं, वो बढ़ नहीं रहा ना इंटरेस्ट रेट। तो ऐसा नहीं हो रहा कि हर साल इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है, पर हर साल रेंट बढ़ेंगे और बढ़ते ही चले जाएंगे। तो अगर हम थर्टी ईयर्स का एक्सेल में डालें, जैसे वारिकू जी डालते हैं, पता नहीं वो इतने एक्सपर्ट हैं एक्सेल के, ये वाले मेरा वीडियो देख के ये सब क्यों नहीं एक्सेल में डालते, या उन्हें वहाँ से फिर कुछ मिलता नहीं ना। ये वाला ज्ञान देने में कोई पैसे कोई और नहीं देने वाला ना फाइनेंशियल, क्योंकि बैंकों को तो बहुत तकलीफ हो रही है वैसे भी, म्यूचुअल फंड में सारा पैसा चला गया, बैंक भी स्ट्रगल कर रहे हैं, वही बैंक स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके डिपॉजिट्स नहीं करा पा रहे जनता। तो ये चीज़ को आप मैथ, ये फॉर्मूले समझे जो मैंने आपको बताया कि भाई माता पिता को भी फायदा है, आपको भी फायदा है, रेंटल इनकम भी है, पैसिव इनकम भी है, सेफ्टी सिक्योरिटी भी है, क्योंकि हमने हिस्सा दिया। उसी तरह वाइफ से भी अगर आप पैसे ले रहे हो तो आप ले सकते हो, वाइफ के पेरेंट्स को भी इंक्लूड किया जा सकता है। पेरेंट्स हैं, कोई लड़के के स्पेशलिटी नहीं है। खून के संबंधों में प्रॉपर्टी बहुत स्टेट्स में, यूपी में भी हो गया अभी, हरियाणा में भी है, बाकी स्टेट्स में आप अपना चेक कर लो, वहाँ ब्लड रिलेशंस में प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कॉस्ट इंकर नहीं करनी। दो चार हज़ार रुपये का लॉयर का पेपर का खर्चा होगा बस, दैट्स ऑल, गवर्नमेंट को कुछ नहीं देना है। तो ये एडवांटेजेस को आप यूज़ करें। पेरेंट्स के जो पैसे पड़े हैं और वो मिट्टी हो जाएंगे, बीस लाख रुपया बीस साल में बीस लोग साइबर हब में खाना खा जाएंगे आज के बाद, महंगाई का ये होगा। तो जो बीस बीस लाख रुपए की एफडी लेके बैठे हैं ना अभी, भाई कुछ नहीं आना बीस लाख का बीस साल बाद, बीस साल बाद कुछ नहीं आना, इन्फ्लेशन सब खत्म कर देगी। जितनी इन्फ्लेशन दिखाई बताई समझाई जाती है उससे कहीं ज़्यादा है, और एस्पिरेशनल इन्फ्लेशन डाल लो तो कहीं बहुत ज़्यादा है। तो ये बेस्ट तरीका है, क्योंकि वो इनिशियल अगर मेरे को डाउन पेमेंट के पैसे मिल जाएं तो और अगले 10-20 परसेंट के पैसे मेरे पास का जुगाड़ है, तो मेरे को 30-35 परसेंट का जुगाड़ है मेरे पास, तो मुझे तकरीबन डेढ़ से दो साल लोन लेना ही नहीं, ई एम आई किकिंग नहीं करनी, वो घर काफ़ी स्टेज तक पहुंच जाता है। ये भी पेमेंट प्लान बिल्डर्स इस तरह के निकाल रहे हैं। तो अगर माता पिता 10-15 परसेंट दे दें और 10-15 परसेंट आप लेके बैठे हो, और जब तक ये 30 परसेंट बिल्डर ले रहा है उस टाइम में आपका 10-15 परसेंट का और जुगाड़ हो गया सेविंग्स कर करा के, तो आप 50 परसेंट पे बैठे हो, अभी तक लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। भाई पंद्रह एक माता पिता का, पंद्रह एक आपका जो लेके बैठे हो, और जब तक ये कंज्यूम हुआ तो पंद्रह बीस का आपने और जुगाड़ कर लिया, तो पचास परसेंट तक तो आप ऐसे ही पहुंच गए। पचास का फिर लोन ले लेना, फिर पता चलेगा कि वो जो रेंटल यील्ड है वो चार परसेंट है, पर सिंस लोन ही पचास परसेंट पे लिया है आपने तो कैश फ्लो पॉजिटिव हो गया, बल्ले बल्ले। तो ये मुश्किल नहीं है, बहुत ही इजी है। परिवार में जब सब लोग मिलके लेते हैं तो बहुत अच्छे तरह से लिया जा सकता है। अपने माता पिता का यूटिलाइज कर लें, माता पिता नहीं तो सास ससुर का कर लें, उनका नहीं होता तो सिबलिंग्स भी मिलके ले सकते हैं कई बार। ठीक है, माता पिता धनी नहीं है, पैसे वाले नहीं है, गरीब भी हो सकते हैं, कोई बात नहीं, तो दो भाई मिलके ले सकते हैं, भाई बहन मिलके ले सकते हैं, दो बहन मिलके ले सकती हैं, यही सेम फॉर्मूले में। नहीं नहीं फिर उसका धोखा, अरे पता नहीं धोखा कैसे होता है यार। दो लोग प्रॉपर्टी ले रहे हैं, दो बहन भाई या भाई बहन, बहने बहने, दोनों के नाम पे चीज़ें, धोखा मतलब कैसे होगा, कैसे, मुझे समझ नहीं आ रहा, बताओ तो सही, धोखा होगा कैसे? जो जितने रेशो में पैसा दे उस रेशो में प्रॉपर्टी में आप नाम कर सकते हो। किसी ने ये नहीं कहा कि फिफ्टी फिफ्टी होता है, फोर्टी सिक्सटी भी हो सकता है, ट्वेंटी एट्टी भी हो सकता है, थर्टी सेवेंटी भी हो सकता है। रेंटल प्रॉपर्टीज़ है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, और तीन चार लोग मिलके भी ले सकते हैं। अगर दो बच्चे हैं और माता पिता दो हैं, जैसे होते हैं दो, तो ये चार लोग भी मिलके ले सकते हैं। आपका नाम, मम्मी का नाम, एक भाई का, दूसरे भाई का, एक बहन का, एक भाई का, मम्मी का, पापा का, पच्चीस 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 परसेंट, तीस तीस तीस, कोई रेशो कर लो आप। नहीं जी वो छोटा भाई ज़्यादा अच्छा कर रहा है पैसे में, बड़ा कम कर रहा है या वैसे वर्षा, तो उसी रेशो में डाल लो। एक का बीस परसेंट डालने का, एक का चालीस परसेंट डालने का, एक का ऐसे उस, उस रेशो में डाल लो। परिवार में फिर मैनेज करो उन चीज़ों को आराम से। बहुत बहुएं बैठी हैं बिल्कुल खाली घर में, हाउसवाइफ, वो रेंटल मैनेज करेंगी आराम से, ठीक है, आराम से सब चीज़ें मैनेज होती हैं। ऐसी प्रॉपर्टी बनती है। फिर इस तरह एक और प्रॉपर्टी बना लो, क्योंकि सौ रुपये की प्रॉपर्टी आनी है, आपके पास सौ का जुगाड़ कभी होना नहीं, तो आप इस तरह पहली प्रॉपर्टी बना लो, फिर दूसरी बन जाएगी, फिर तीसरी, चौथी, फिर बाद में बांट भी लेना। जब मेरे पास तीन चार प्रॉपर्टियां होगी और सब में ऐसे ऐसे हिस्से हैं, एक दिन बैठ के बांट लेंगे, भाई ये तेरी पूरी, ये मेरी पूरी, ये पूरी, इसमें मुझे तेरे को बारह लाख रुपए देने हैं, क्योंकि वो वाली की वैल्यू ज़्यादा बढ़ गई है, इसकी इतनी है, इतनी मार्केट वैल्यू के हिसाब से शेयर होल्डिंग को हम दोबारा से रिवाइज कर लेंगे, जिसको रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट्स बोलते हैं। इन सब चीज़ों को वेबिनार के थ्रू मैं बहुत अच्छे से समझाता बताता हूँ। प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में मेरा real estate info webinar group है, अगर आप उसमें नहीं जुड़े हैं ऑलरेडी तो प्लीज़ कनेक्ट करें, उसमें जुड़ें एंड इस तरह के वेबिनार्स भी अटेंड करने को आपको मिलेंगे, जानने को मिलेगा। Thank you very much.